तो गाइस क्या हुआ जब मुहम्मद सिराज और इस्टेन स्मीथ के बीच में बीच मेंदान में हो गई लड़ाई जिसे देखने के बाद विराट कोली और रुहित सर्मवी हो गई बहुत ही ज़्यादा परेसान तो गाइस आज वर्ल टेस्ट चेंपियन का सेकेंड डे का मुकाबला सुरू हो चुका है तो गाइस जब मुहम्मद सिराज आए बॉलिंग करने के लिए तो इस्ट्राइक में खड़े इस्टेवन इस्मीथ मुनने मुहम्मद सिराज के गैंद में लगातार दो चोके जड़ मुहमद सिराज के गैंद में दो चोके जड़ने के बाद मुहम्मद सिराज काफी ज़ादा फ्रस्टेट हो जाते और फिर जब मुहम्मद सिराज अपनी अगली गेंद लेकर जाते हैं तो इस पाइडर केमरा के डिस्ट्रेक्शन के कारण इस्टेवन इस मीथ पीछे हट जाते हैं जिससे काईद मुहम्मद सिराज बहुत ही जादा गुसा हो गया और उन्होंने गेंद को इस्टम्स की ओर फैक दिया और रोहित सर्मा और विराट कोली भी सिराज की इस हरकत पर बहुत ही जादा हैरान दिखे और फिर गाईस इन दोनों के बीच में थोड़ी देर तक बैस बाजी चली और फिर मामला जल्दी ठंडा हो गया तो गाईस आपको क्या लगता है कि महमद सिराज ने ये सही किया या गलत आप लोग अपनी राय हमें कॉमेंट्स में जरूर बताना